सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्लोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए बुलेट वायरलेस टू का नमश्कार दोस्तों मेरा नाम है गौरव आप दिख रहे हैं टेक्निकल गुरुजी चलिए शुरू करते हैं दोस्तों यह है यहाँ पर हमारे पास में ब्रांड न्यू वनप्लस बुलेट वायरलेस टू एरफोन का बॉक्स अपने स्टैंडर्ड वनप्लस कलर स्कीम में जहां बॉक्स को उपन करते ही हमें मिलता है एक ग्लिम्प्स इनी नए एरफोन का और सबसे नीचे लिखा है यहाँ दोस्तों में गमपार्टमेंट उपन करते ही हमें मिलते हैं बुलेट वायरलेस टू एरफोन एक्स्ट्रा एरबड्स कुछ बेसिक पेपर वर्क एक चोट इसी यूएस्बी टाइप सी केवल और एक काफी यूनीक और इंटरस्टिंग सा केस इनी एरफोन को स्टोर क यहाँ दोस्तों नेक बेंड के साइड में है पेरिंग बटन एलेड लाइट के साथ में और इसी के पीछे है यूएस्बी सी पोर्ट जहां आप वाप चार्ज की मदद से इन्हें बहुत तेजी से चार्ज कर पाएंगे और सिर्फ दस मिनट के चार्ज में आप सुन पाएं और एक मैक्रोफोन और अगर हम बात करें में एरफोन की तो यहाँ पर जो बिल्ट है वो मेटल की है और वनपलस के हिसाब से इसकी फिट काफी अच्छी होनी चाहिए अब यहाँ पर तो सुन बात करें कुछ और स्पेक्स की तो यहाँ पर आपको मिल जाता है अब यहाँ पर इन फाक्ट दूस्तों गूगल एसिस्टेंट का भी सपोर्ट है और यहाँ पर दूस्तों जो मैंनेटिक डिजाइन है यह आपको मदद करेगा आटो प्ले पॉस के लिए जहाँ पर सिर्फ इसको क्लिप कीजिए दूस्तों हो जाएंगे और जैसी दूर करे प्लेफ है वो एक सबसे बड़ा मेजर अपग्रेड है जहाँ पर 14 घंटे का प्लेबैक टाइम एक बहुत बड़ी बात है ऐसे सिंपल डिजाइन वाले एरफोंस के लिए और इन फाक्ट दोस्तों सिर्फ 10 मिनट के चार्ज में 10 घंटे का प्लेबैक वो भी काफी युनिक ह और साथ में जो Bluetooth 5 का सपोर्ट है वो भी दोस्तों आपको थोड़ासा भैतर देगा उजर एक्सपिरियंस और इन फाक्ट दोस्तों यहाँ पर बात करेंगें कि इंडिया में खीमत की तो यह रखी है OnePlus ने 5,990 रुपे और इंटरनेशनल प्राइसिंग है 99 डॉलर्स और वैस खास वीडियो के लिए दोस्तों आपको बहुत बहुत आनेवाद मुझे उमीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आपका कुविट सालों सुझा हो तो आपने ची कमन करना मत भूलिएगा अगर आपने वीडियो को लाइक ए शिर नहीं किया तो लाइक भी कर द देजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा कि मैं आपको रुजाना ऐसी वीडियो लेके आता रहता हूं फिलाल के लिए नहीं दोस्तों जेहंद वंदे मातरम